तो refurbished iphones की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है भाई। कहीं ना कहीं स्टार्टिंग होती है 8,000 रुपये से और एंडिंग होती है 80-90 हज़ार रुपये के प्राइस पॉइंट पे। कंफ्यूजन ये आता है कि किस प्राइस पॉइंट पे कौन सा iphone हमको मिलेगा, कहाँ से लेना चाहिए, कौन सा iphone लेना चाहिए। सारी की सारी कंफ्यूजन आपकी इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। बताता चलूंगा आपको किस प्राइस पॉइंट पे आपको कौन सा iphone लेना चाहिए। iphone X से लेकर बात करेंगे iphone 13 pro max तक। देखो iphone X से पहले का iphone 8, 7 तो मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल नहीं करूंगा, क्योंकि X और 8 जो है वो कहीं ना कहीं सेम प्राइस पॉइंट पे ही आता है। और 13 pro max से ऊपर iphone 14 सीरीज है, और iphone 14 सीरीज कौन यार refurbished ले रहा है, क्योंकि refurbished इस प्राइस पॉइंट पे है उसी से अराउंड 1-2 हज़ार महंगे न्यू है। और देखो यार, जब कोई 1 लाख का फोन लेगा तो 1,02,000 रुपए लगाने उसके लिए बड़ी बात नहीं है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले हर रोज नहीं कहना यार, जो काम है वो आप अपना कर देना। अब मैं करता हूँ इस वीडियो को स्टार्ट। प्राइस पॉइंट नंबर 1 की बात करते हैं, जो कि है 20,000 से लेके 25,000 रुपए। देखो इस प्राइस पॉइंट पे आपको फोन कौन से कौन से मिलेंगे। iphone X मिलेगा, XS मिलेगा और XR मिलेगा। इन तीनों में से कौन सा आपको परचेस करना चाहिए, क्योंकि 25,000 से कम के प्राइस पॉइंट पर यही तीन फोन्स हैं। और जो iphone X है वो आपको मिलेगा अराउंड, जो iphone X है वो आपको मिलेगा कहीं ना कहीं 20 से लेकर 21 का। XR भी आपको सेम इसी प्राइस पर मिलेगा। और जो XS है वो आपको 23 से 24,000 रुपए का देखने के लिए मिल जाएगा। कहीं से कम का भी मिल सकता है, वो डिपेंड करता है उसकी बैटरी हेल्थ क्या है और उसकी कंडीशन क्या है। कैशीफाई वगैरह पे आपको इतना का ही मिलेगा 24 से 23,000 रुपए का प्राइस पॉइंट। अगर 25,000 से कम का बजट है तो आपको iphone XS ले लेना चाहिए, क्योंकि iphone XS में आपको 812 बायोनिक चिप देखने के लिए मिल जाती है, 4 GB की रैम है, और जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है वो XR और X से बहुत ज़्यादा बढ़िया है। और दो कैमरे हैं, इसलिए XR से और X से जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो भी बढ़िया आती है। पोर्ट्रेट फोटोज हैं हमारे, वो iPhone XS day light condition में बहुत अच्छी निकालता है। और मैं भी iPhone XS ही यूज़ कर रहा हूँ, और जो इसका डे लाइट परफॉर्मेंस है ना कैमरे में, वो बहुत ही ज़्यादा OP मेरे को लगी। देखो हाँ, अगर आप इसकी रूम कंडीशन में बात करते हैं, यानी कि आर्टिफिशियल लाइट की बात करते हो, तो थोड़ी सी जो इसकी कैमरे की क्वालिटी है वो डाउन चली जाती है। तो 25,000 से कम के प्राइस पॉइंट पे आपको यही तीन मिलेंगे। अब आपके ऊपर डिसीजन है कि आपको कौन सा लेना है। अब बात करते हैं 25,000 रुपए से 30,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे। दो फोन से मिलते हैं आपको इसमें, एक iphone 11 और एक iPhone XS Max। iPhone XS Max तो सेम है, जितनी भी उसकी चिपसेट वगैरह, इंटरनल्स वगैरह, कैमरा वगैरह सब कुछ XS या XS के ही जैसा है। जैसे होता है ना iphone 13 pro है, iphone 13 pro max है, तो 13 pro max जो है, pro max जो सीरीज है उसका साइज है वो बड़ा रहता है। ऐसे सेम है, XS से थोड़ा बड़ा है iphone XS, और तो बाकी सेम XS की ही उसमें इंटरनल चिपसेट वगैरह, परफॉर्मेंस वगैरह सब XS के ही जैसे है। iphone 11 की अगर मैं आपसे बात करता हूँ तो ये कहीं ना कहीं अपग्रेड है। इसमें आपको apple की A13 bionic chip देखने को मिल जाती है और कैमरा भी अच्छा है, वाइड एंगल लेंस भी आपको इसमें देखने को मिल जाता है। तो कहीं ना कहीं कैमरा परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी यार आपको देखो iphone 11 जो है वो डेफिनेटली एक अपग्रेड तो है ही। देखो 25 से 30,000 रुपए का अगर आपका बजट है iphone 11 के लिए ही जाना चाहिए। करता है 30 से 35,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे, तो इसमें आपको फोन देखने के लिए मिलेंगे iphone 11 pro और iphone 12 mini आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। इन दोनों में से कौन सा बढ़िया है? अब देखो यार आंसर सिंपल है, iphone 12 mini का जवाब नहीं है। 30 से 35,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे थोड़ा सा छोटा और एक कॉम्पैक्ट फोन जरूर है, लेकिन या फिर भी iphone 11 pro से कंपेयर करें कैमरा भी बढ़िया है। हाँ, iphone 11 pro में आपको 3 कैमरा देखने के लिए जरूर मिलते हैं, बट जो अपग्रेड है ना कैमरा में iphone 12 mini के, वो एक नेक्स्ट लेवल जाता है। जो लुक है iphone 12 mini के वो ही फ्लैट एजेस वगैरह हैं, और परफॉर्मेंस जो है वो भी भाई डेफिनेटली अप है, क्योंकि A14 bionic chip है उसमें। देखो A13 में और A14 में तो थोड़ा सा डिफरेंस रहने वाला है, थोड़ा सा नहीं है, बहुत ज्यादा डिफरेंस रहने वाला है। 35,000 अगर आपका प्राइस पॉइंट है तो आपको iphone 12 mini के साथ जाना चाहिए। और भाई आप पे डिपेंड करता है, अगर आपको छोटा सा फोन नहीं जमता तो आप iphone 11 pro ले सकते हो। 35,000 से लेकर 40,000 रुपए का प्राइस पॉइंट पे इसमें आपको एक तो iphone 11 pro max देखने के लिए मिल जाएगा और एक iphone 12 आपको यहाँ पे कहीं ना कहीं देखने के लिए मिल जाएगा। अब देखो इन दोनों में से कौन सा आपको फोन लेना चाहिए, तो क्लियर सा आंसर है iphone 11 pro max आपको नहीं लेना है, iphone 12 के साथ आपको जाना चाहिए, क्योंकि iphone 12 बहुत ज्यादा पॉपुलर फोन है। जो लोगों के रिव्यूज है ना iphone 12 को लेके वो 13 से भी ज्यादा निकल के आए हैं, क्योंकि iphone 12 और 13 में ज्यादा अपग्रेड नहीं है, बस एक थोड़ा चिपसेट का है और एक सिनेमैटिक मोड आपको iphone 13 में देखने को मिल जाता है। iphone 12 एक बेस्ट ऑप्शन आपके लिए रहेगा अगर आपका बजट 40,000 रुपए का प्राइस पॉइंट का है तो। देखो नया भी आपको कहीं ना कहीं 45 से 46 हजार का मिल जाएगा, तो हाँ 5-6 हजार लगा सकते हो, तो भाई आप नया ले सकते हो, वरना रिफर्बिश में कोई दिक्कत नहीं है। कैमरा एक बिल्कुल एडवांस लेवल का आपको देखने को मिलता है, exposure control, portrait photos, wide angle, अगर आप वीडियोस को शूट करना चाहते हो तो iphone 12 बेटर ऑप्शन है। तो 40,000 रुपए का कम के प्राइस पॉइंट पे iphone 12 से बेहतरीन ऑप्शन कोई भी नहीं है। बात करते हैं 40,000 से लेकर 45,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे एक ही फोन निकल के आता है, वो है iphone 13 mini. देखो iphone 13 mini जो है वो भी अच्छा फोन है। जो सेल है इस फोन की वो कम हुई है, जस्ट because iphone 12 mini भी आपको इससे सस्ते प्राइस पॉइंट पे मिल रहा था और iphone 13 mini से लोग iphone 12 mini ज्यादा लेना प्रेफर कर रहे थे। वैसे तो iphone 13 mini बहुत अच्छा ऑप्शन है क्योंकि iphone 13 के ही उसमें सारे फीचर्स हैं, बट थोड़ा छोटा सा साइज है। और कैमरे की बात करता हूँ, सिनेमैटिक मोड वगैरह आपको सब उसमें देखने को मिलेंगे। A15 bionic chip है और एक 5G phone तो है ही, इसलिए लॉन्ग टर्म के लिए लेना चाह रहे हो तो अच्छा आपके लिए ऑप्शन रहेगा। करता है 45 से 50,000 रुपए का प्राइस पॉइंट पे। The most confusion जो सीरीज है ना प्राइस पॉइंट है वो यहाँ पे है, क्योंकि इसमें आपको दो फोन्स मिलते हैं, एक तो iphone 13 और एक iphone 12 Pro। दोनों ही फोन्स अपनी जगह बहुत तगड़ा स्टैंड आउट करते हैं, क्योंकि iphone 12 Pro जो है उसकी जो कैमरा परफॉर्मेंस है, देखो 3 कैमरा आपको उसमें देखने के लिए मिल जाते हैं, ऊपर से एक बहुत अच्छा लुक भी आपको फोन देता है। वही बात करता हूँ iphone 13 की, तो फोन तो बहुत अच्छा है। देखो जो अपग्रेड्स हैं वो बेसिकली iphone 12 Pro में आपको A14 bionic chip मिलती है, 13 में आपको मिलती है 15 बायोनिक चिप। एक सिनेमैटिक वीडियो का ऑप्शन आपको मिल जाता है 13 में, और 12 प्रो में वो ऑप्शन नहीं है। लेकिन फिर भी अगर आप सिनेमैटिक को स्किप कर सकते हो तो कैमरा भी आपको iphone 12 Pro का अच्छा परफॉर्मेंस निकाल कर देगा iphone 13 से। और बाकी आपकी मर्जी है। मेरे हिसाब से अगर आपको मैटर नहीं करता सिनेमैटिक मोड तो आप बिल्कुल iPhone 12 Pro के साथ जा सकते हो। बात करते हैं 55 से 60,000 के प्राइस पॉइंट पे। आपका हो गया 50 से 55 वाले कहाँ गए, तो 50 से 55 के प्राइस पॉइंट पे अभी कोई भी iphone आपको नहीं मिल रहा। iPhone 12 Pro Max बच रहा है, iPhone 13 सीरीज बच रही है, तो 50 से 55 हजार रुपए का स्लॉट अभी खाली है। और इन फ्यूचर अगर आता है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा, तो अपडेट रहना भाई डिस्क्रिप्शन में, या फिर मैं आपको पोस्ट डाल दूंगा। बात करते हैं 55 से 60 हजार रुपए की, इसमें बस एक ही फोन आता है, वो है iPhone 12 Pro Max। अब इसके बारे में जितना कहूं कम है, ये एक बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल स्मार्टफोन रहा है apple की तरफ से जो है। iPhone 12 pro max का कैमरा परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा पीक पे है और साइज भी इसका बड़ा है। देखो प्रो मैक्स से तो बड़ा तो रहेगा ही, बट जो फोन है ना वो बहुत ज्यादा जबरदस्त है, कैमरा भी अच्छा है, परफॉर्मेंस भी ओवरऑल अच्छी है इसकी, और 5G phone है तो बहुत अच्छा आपके लिए ऑप्शन रहेगा 60,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे। और हाँ, अगर आप एक नया एंड्रॉइड स्मार्टफोन लेना चाह रहे हो ना 60,000 रुपए के प्राइस पॉइंट पे, तो देखो आप उसे स्किप करके एक बार को iPhone 12 pro max ले सकते हो, क्योंकि एक तो देखो apple अपडेट बहुत ज्यादा लंबे देता है। अराउंड अभी आपको iPhone 12 pro max में मेरे हिसाब से 5 साल के अभी और अपग्रेड्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो आप ले सकते हो iPhone 12 pro max अगर आपका बजट 60,000 रुपए का है तो। अब बात कर लेते हैं अंडर 70K की, क्योंकि यार देखो आपको दो फोन बच रहे हैं, एक iPhone 13 pro और एक iPhone 13 pro max. iPhone 13 pro का जो इस टाइम प्राइसिंग चल रहा है refurbished, वो चल रहा है 65,999, यानी कि 65,999, 66,000 रुपए, 66,000 उसका प्राइसिंग चल रहा है। और iPhone 13 pro से बढ़िया कोई ऑप्शन नहीं है अगर आपका बजट इतना है तो। मैं कहता हूँ प्रो मैक्स भी आप एक तरफ को रख सकते हो, बहुत ज्यादा जबरदस्त फोन है। A15 bionic chip, cinematic mode है, आपको उसमें कैमरा में देखने के लिए मिल जाता है, और कुछ और परफॉर्मेंस के बारे में तो सवाल ही करना गलत है उस फोन के आगे। और iPhone 13 pro max जो है वो आपको मिल जाएगा अराउंड 69,000 का, पूरे 69,000 का चल रहा है इस टाइम तो, और बाकी आगे आगे पीछे होता ही रहता है। अब देखो iPhone 13 pro और प्रो मैक्स में सिर्फ और सिर्फ 3,000 का अंतर है ज्यादा से ज्यादा। अब क्या हमको 3,000 रुपए लगा के iPhone 13 pro max लेना चाहिए या फिर हमको प्रो के लिए रुकना चाहिए? देखो जो iPhone 13 pro है ना, मेरे को अच्छा लगता है, आपके लिए शायद iPhone 13 pro max ज्यादा अच्छा हो सकता है, लेकिन देखो iPhone 13 pro और iPhone 13 pro max में अंतर वो है कि iPhone 13 का साइज छोटा है, उसका थोड़ा सा बड़ा है, लेकिन जो कैमरा कटआउट है ना वो iPhone 13 pro में ज्यादा बड़ा दिखता है, जिस वजह से वो लगता है एक बारी को कि हाँ फोन है। लेकिन iPhone 13 pro max में साइज बड़ा है और कैमरा मॉड्यूल थोड़ा सा छोटा लगता है, तो इसलिए थोड़ा सा अगर आपको लुक देखोगे ना, एक बार जाके apple स्टोर पर देख लेना, दोनों को उठा के देखना, गारंटी मैं आपको दे सकता हूँ कि आपको iPhone 13 pro ज्यादा अच्छा लग जाएगा लुक के मामले में iPhone 13 pro max से, just because of camera cutout. क्योंकि iPhone 13 pro max में कैमरा कटआउट थोड़ा छोटा लग जाएगा बॉडी के हिसाब से, लेकिन प्रो में बॉडी के हिसाब से कैमरा कटआउट बड़ा लगेगा, जिस वजह से जो लुक है वो थोड़ा सा अच्छा देने वाला है। एक बात है, इस टाइम जितने भी iphones है ना 13 pro max तक वो 70,000 से कम के आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। 13 pro max जो नया है वो कहीं ना कहीं 78,000 का है, तो 8,000 रुपए का डिफरेंस आता है, लेकिन 8,000 रुपए का डिफरेंस यार बहुत है। अब ऐसा मैं नहीं कहूंगा कि 70,000 लोग लगा रहा है, वो 80,000 भी लगा सकता है। तो iPhone X से लेकर iPhone 13 pro max तक की सारी की सारी डिटेल दे दी है, किस प्राइस पे आपको मिल रहा है, कौन सा आपको किस प्राइस पॉइंट पे लेना चाहिए। अब आप मेरे को बताना कि आपका बजट क्या था और आपको कौन सा फोन आपको बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है, आप कौन सा फोन परचेस करना चाहोगे अपने ही बजट में। और अगर आपका कोई क्वेश्चन रह गया है, कोई फोन अगर मेरे से मिस हो गया है, तो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना, मैं आपका रिप्लाई कर दूंगा और पॉसिबल हुआ तो मैं उस आपके टॉपिक पर वीडियो बना दूंगा। तो नीचे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। तब तक के लिए मिलता हूँ मैं आपसे वीडियो में बाद में। और हाँ, जो मैंने आपसे कहा था ना पहले वीडियो जो मैंने स्टार्ट की थी, बोला नहीं था, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। तब तक के लिए मिलता हूँ आपसे बाद में गाइस, जय हिंद।